सब्सक्राइब करें Science With VS channel को और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको मिलते रहें साइंस और मैथ्स के सुपर वीडियोस।
देखिए हमारा Question No. 10 क्या है, show that 1 minus sine 60 upon cos 60 is equal to tan 60 minus 1 upon tan 60 plus 1। कुछ नहीं करना है, सिंपली हमको शो करना है कि ये जो वैल्यू है और इसका जो वैल्यू होगा दोनों सेम होगा। L H S is equal to R H S होना चाहिए। और ये 1 नंबर है, इसका 2 नंबर भी सेम है, इसको इसको इक्वल करना है। कॉस 30 का वैल्यू हमको पता है क्या होता है सर, रूट थ्री अपॉन टू होता है। इस पूरे का value root three upon two आ जाएगा तो हमारा शो हो जाएगा। सिंपली इसको भी हम लोग सॉल्व करते हैं, पहले ये वाला करते हैं। चलिए अब देखिए क्या है, L H S is equal to 1 minus sine 60। देखिए ये हम लोगों ने, अ, डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उस वाली वीडियो से बनाया है ना, एक मिनट में हम लोगों ने चार्ट ट्राई, अ, अ, तैयार किया है। साइन 60 क्या है, रूट थ्री अपॉन टू, तो 1 माइनस क्या हो जाएगा रूट थ्री अपॉन टू और बाय क्या हो जाएगा कॉस 60। कॉस 60 क्या है सर, हाफ है हमारा, तो 1 अपॉन टू जो कि हमारा हाफ हो गया। ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं सर, नहीं है। अब ऊपर वाला पहले सॉल्व करेंगे, इन दोनों का एलसीएम लेंगे, यहां 1 है, 2 और 1 का एलसीएम क्या हो जाएगा सर, 2 और 1 का एलसीएम हो जाएगा 2। अब 2 इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा क्योंकि 1 से डिवाइड होगा तो 2 ही होगा, 2 1 जा 2 माइनस रूट थ्री है ना, हाँ। और ये जो होल वाला डिवाइड है इसके नीचे क्या आ जाएगा 1 अपॉन टू जो कि हमारा हाफ है कॉस कितना 60 डिग्री है ना। अब देखिए ये जो 2 है, ये जो 2 है, दोनों डिवाइड में है ना, ये और ये मल्टीप्लाई में होता है, ये और ये मल्टीप्लाई में होता है, ये जाएगा इसके पास तो ये डायरेक्टली क्या हो जाएगा कट ऑफ हो जाएगा है ना, दोनों कट जाएंगी और हमारे पास क्या बचेगा 1 बचेगा सर। अब देखिए हमारे पास वैल्यू क्या आया, वैल्यू आया कि देखिए ये क्या है ऊपर में 2 माइनस रूट थ्री है ना, हाँ, और नीचे क्या है सारा 1 है, 1 by 1 by 1 by 1, कुछ भी कीजिए वही आएगा, क्या आएगा 2 माइनस रूट थ्री। ये हमारा क्या आ गया सर, एल एच एस आ गया। चलिए अब आर एच एस देखते हैं, R dot H dot S dot, ठीक है। आर एच एस क्या है, tan sixty minus one, tan sixty का वैल्यू रूट थ्री है, है ना, तो root three minus one by root three plus one, यही है ना sir, tan sixty, tan sixty, root three minus one, tan sixty minus one, tan sixty plus one, root three plus one. कोई दिक्कत नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए आप बोलेगा सर ये, ये तो जमीन आसमान का फर्क हो गया दोनों में। नहीं सर, जमीन आसमान का फर्क कैसे हो गया सर? आपको क्या करना है सर, इसको रैशनलाइज कर देना है। रैशनलाइज में क्या करते हैं सर, रैशनलाइजेशन में हम लोग जो नीचे साइन होता था उसके ऑपोजिट साइन से ऊपर नीचे क्या करते थे सर, मल्टीप्लाई करते थे, है ना। तो root three minus one by root three प्लस वन। अब देखिए नीचे कौन सा साइन है, प्लस है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, root three minus one into by मतलब रूट थ्री माइनस वन, ठीक है ना सर। क्या इससे आपको पता लगा कि जो नीचे साइन होता था उसके ऑपोजिट साइन से, देखिए टर्म सेम है, टर्म क्या है, सेम है, जो नीचे है वही हम लोगों ने इधर भी लिखा है, लेकिन बीच का साइन चेंज किया है। अच्छा बीच का साइन चेंज क्यों करते थे बताइए, रैशनलाइजेशन का इंपॉर्टेंस क्या होता था, ताकि हमारे जो रूट वाला वैल्यू है वो नीचे जो है ना वो हट जाए, इसीलिए हम लोग करते थे, है ना। देखिए कैसे हटेगा सर, अभी ए प्लस बी, सिर्फ नीचे वाले को अभी सॉल्व कर रहे हैं, A plus B into A minus B क्या होता है sir, A plus B into A minus B क्या होता था, A square minus B square. हाँ सर बिल्कुल सही बोले आप तो, कि A plus B into A minus B होता था, A square minus B square हो जाता था। हाँ सर बहुत अच्छा। अब देखिए A minus B A minus B दोनों सेम टर्म है, क्या होता था, मान लो टू इंटू टू है तो टू का स्क्वायर होता था ना सर, या ए इंटू ए है तो ए स्क्वायर होता था, ये पूरा ए है, ये भी तो ए ही है ना, तो ए का स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि रूट थ्री माइनस वन का होल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। या आप सिंपली दोनों को बारी बारी से मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं, सेम आंसर आएगा सर, ठीक है सर। कैसे आएगा वो भी देख लेते हैं। अब देखिए ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है सर, होता था सर बचपन में पढ़े थे A square minus B square, sorry A square plus B square minus two into A into B तो हमारा वन है, है ना, तो वन से मल्टीप्लाई करे ना करे फर्क पड़ेगा क्या? नहीं सर बिल्कुल फर्क नहीं पड़ेगा, बहुत सही लिख दिया आप तो। हाँ अब नीचे क्या है सर, नीचे हमारा है रूट थ्री का स्क्वायर, रूट थ्री का स्क्वायर यानी कि स्क्वायर और रूट कैंसिल हो गया सर, थ्री बचा, थ्री माइनस वन हुआ, है ना। आ, लिख देते हैं ऐसे ही three minus one, direct two भी लिख सकते थे, कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग होशियार हैं हमको पता है, लेकिन फिर भी है ना। अब देखिए नीचे तो टू आ गया, नीचे क्या आ गया सर, टू आ गया। इस क्वेश्चन को अभी सॉल्व नहीं कर रहे, यही वाला हमारा चल रहा है, ठीक है। ऊपर क्या आ गया, यहां देखिए क्या है, रूट थ्री का स्क्वायर, रूट और स्क्वायर कैंसिल, बचा क्या सर, थ्री बचा, प्लस में वन का स्क्वायर वन बचा सर, है ना, हाँ वन का स्क्वायर वन माइनस यहां क्या हो गया, टू रूट थ्री है, टू रूट थ्री, ठीक है ना सर, हाँ sir. Three plus one, three plus one four होता है सर, काहे पूछ रहे हैं इतना, हाँ। अब यहां क्या बचा, two root three by two. अब आप एक चीज देखिएगा, दोनों वैल्यू सेम हो गई सर, क्या बोल रहे हैं सर, कहां सेम हो गई सर, यहां थ्री लिखिए पहले अच्छे से, है ना, ये हमारा थ्री है, याद रखिए। हाँ कैसे सेम हो गया सर, देखिए यहां टू है, यहां नीचे टू है, अब देखिए यहां भी टू है, इसको भी तो टू इंटू टू लिख सकते हैं ना सर, यानी कि दोनों वैल्यूज में आपके पास क्या है, टू अवेलेबल है, तो टू को कॉमन निकाल लीजिए, टू यहां क्या बचेगा, टू माइनस, ये टू तो बाहर आ गया ना, हाँ minus root three by two, है ना सर। अब तो हुआ एक जैसा, अभी भी नहीं हुआ सर, तो कटा दीजिए ना, दोनों कट गया टू टू। अब तो हुआ सर एक जैसा, हाँ sir, two minus root three is equal to L H S, hence क्या हो जाएगा सर, हैंस प्रूव्ड, है ना सर। हाँ सर, ये तो हमारा आंसर आ गया सर, प्रूव कर दिया हम लोगों ने कि one minus sine sixty upon cos sixty is equal to tan sixty minus one upon tan sixty plus one होता है। चलिए अब सेकंड नंबर बनाते हैं इसका। देखिए cos 30 plus sin 60 upon 1 minus sin 30 plus cos 60 is equal to cos 30। अब देखिए cos 30 का वैल्यू क्या है हमारा, root three upon one. L H S उठाते हैं, इस पूरे को उठाते हैं इधर, ठीक है, एल एच एस, ठीक है। Cos 30 क्या है, रूट थ्री अपॉन टू, तो root three upon two plus sine sixty क्या है सर, साइन सिक्सटी है हमारा जो cos 30 होता है वही तो साइन सिक्सटी होता है, हाँ सर, तो ये भी क्या हो जाएगा root three upon two, plus में ही है ना, हाँ प्लस में ही है, होल पे डिवीजन में है one plus sine thirty cos sixty. अब वन प्लस साइन थर्टी हमारा क्या होता है सर, साइन थर्टी होता था हाफ, है ना। अब जो साइन थर्टी है वही तो कॉस सिक्सटी भी होता है, ऑपोजिट होता है ना एक दूसरे के, हाँ, तो ये भी क्या हो जाएगा सर, ये भी हमारा हाफ हो जाएगा। सिंपल है ना सर, कोई दिक्कत नहीं सर, बिल्कुल दिक्कत नहीं है, है ना, बना रहे हैं आराम से। अब नीचे वाले को देखते हैं, नीचे वाले में यहाँ टू है, यहाँ टू है, यहाँ वन है, तीनों का एलसीएम लेंगे तो क्या बन जाएगा सर, एलसीएम आ जाएगा हमारा टू आ जाएगा सर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं सर। अब ये टू वन से डिवाइड, डिवाइड होगा, टू, टू वन जा टू, टू प्लस यहां तो सेम ही है पूरा वन प्लस वन, है ना सर। हाँ सर, ये तो बहुत अच्छा हो गया सर। अब ऊपर में एलसीएम लेंगे तो ऊपर तो टू ही आएगा सर, एज ऑलवेज, है ना। हाँ, और कुछ नहीं होगा, ऊपर सिंपल हो जाएगा root three plus root three, है ना। हाँ, अब क्या हो गया सर, अब आप लिख दीजिएगा root three plus root three, root three का स्क्वायर, है ना। हाँ, यही गलती तो हम लोग हमेशा करते आ रहे हैं, है ना, और फिर से अभी भी यही करते हैं, लेकिन नहीं सर, अभी हम लोग अच्छे अच्छे से बना रहे हैं। तो हम क्या जानते हैं कि a प्लस ए हो जाता है टू ए, इसका जो कोएफिशिएंट होता है वो प्लस होता है, one plus one two, A plus A ही रह गया, है ना, जो भी था। हाँ, अब देखिए root three plus root three, root three plus root three, two root three, है ना सर, बाय टू सर, ठीक है। हाँ, बाय क्या, दो प्लस क्या सर, दो प्लस एक प्लस एक क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, बाय दो हो जाएगा। आप किसी को भी किसी से भी कटा दीजिए, मतलब इसको इसको मत कटा दीजिएगा, है ना, मतलब हाँ देखिए ये टू टू कैंसिल हो गया, ठीक है, ये टू वन जा टू, टू टू जा फोर हो गया। अब क्या बचा यहाँ पे, रूट थ्री ऊपर बचा रूट थ्री, नीचे बचा two, root three by two, ठीक है। ये हमारा किसका आ गया सर, एल एच एस का वैल्यू आ गया। किसका आ गया सर, एल एच एस का वैल्यू। अब हमारा सिंपल क्या है ना, आर एच एस बचा है, तो लिखते हैं sir R dot H dot S dot, ठीक है। आर एच एस हमारा क्या है सर, कॉस थर्टी है, तो हमको पता है सर जो एल एच एस आता है ना वही आर एच एस आता है, तो हम आंख बंद कर दिए सर, सच्ची वाला आंख बंद कर दिए, रूट थ्री अपॉइंट टू लिख दिए, ठीक है। हाँ क्यों सर, क्योंकि कॉस थर्टी का value root three upon two ही तो होता है सर। देखिए cos thirty root three upon two is equal to L H S, है ना। हेंस प्रूव्ड। क्या प्रूव कर दिए सर हम लोग, हम लोग प्रूव कर दिए कि cos 30 plus sin 60 upon 1 plus sin 30 plus cos 60 is equal to cos 30 होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं।